हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। फाइनली हम लोग लाइव आ चुके हैं और आज का लाइव सेशन आप सभी के लिए काफी जबरदस्त और लाजवाब क्लास होने वाली है। इस क्लास में हम लोग बात करेंगे class 12 History के 100 वीवीआई क्वेश्चन, यानी ये 100 जो है वीवीआई objective रहेगा। प्रश्न जो हम कलेक्ट कर रहे हैं काफी मेहनत से हर एक जगह से, चाहे वो मॉडल पेपर हो, सैंपल पेपर हो या फिर प्रीवियस ईयर्स के पेपर हो, हर जगह से कलेक्ट करके सारे प्रश्न जो तैयार होता है। तो आप लोग को आज की क्लास हर हाल में एंड तक देखना है। जितने बच्चे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और जो बच्चे चैनल आ, मतलब पहले से देख रहे हैं तो आप लोग लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं हम लोग सेशन। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। क्वेश्चन को देखिए ध्यान से। कर हम लोग को बहादुर शाह जफर को देश से निकालकर कहां भेजा गया था? ऑप्शन है सिंगापुर, रंगून, बकिंघम शायर या कोलंबो। तो करेक्ट आंसर आप लोग बताएंगे ऑप्शन हमारा सी जगह रंगून। रंगून जो कि बर्मा में है। बहादुर शाह जफर को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रंगून भेज दिया था। इसके दो बेटे और पुत्र की हत्या कर दिया था अंग्रेज ने गोली मार के, ठीक है। फिर अठारह सौ बासठ को रंगून में ही जो है बहादुर शाह जफर की मृत्यु जाती है। इस तरह यह मुगल वंश का सबसे अंतिम बादशाह रह जाता है। इसके बाद कोई भी मुगल वंश का बादशाह नहीं बनता है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि मुगल वंश का सबसे अंतिम बादशाह कौन था, तो बहादुर शाह जफर हमारा जो है करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा पूछ रखा है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? डेफिनेटली सभी बच्चों को इस क्वेश्चन का आंसर पता होगा। चलिए फटाफट से आप लोग बताइए तेजी से साथ। सर पूछ रखा हम लोग को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल, तो करेक्ट आंसर हम लोग का जाएगा ऑप्शन सी पे लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन। इससे पहले जो है लॉर्ड डलहौजी था और अठारह सौ सत्तावन बना था लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को व्यापकत्व के सिद्धांत का संबंध किससे? देखो व्यापकत्व जिसको हम कहते हैं हड़प नीति, यानी कोई भी ऐसे राजा जिसका कोई उत्तराधिकारी नहीं हो, कोई उसका बेटा नहीं हो, उसका शासक सीधे अंग्रेज पे चले जाएगा। अंग्रेज ने एक शासक मतलब ऐसा रूल बनाया था, वो कौन अंग्रेज थे? वो थे आपका डलहौजी। कौन थे? डलहौजी। ऑप्शन इस क्वेश्चन का बी करेक्ट हो जाएगा। व्यापकत्व का सिद्धांत किससे संबंधित है? डलहौजी। अपना आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी पे सभी का करेक्ट आंसर आना चाहिए, ठीक है। चलिए एक वीडियो आप लोग के लिए मैंने जो है 500 500 का रिवीजन क्लास करवाया था, ठीक है, History का। उसमें से कुछ क्वेश्चन मैंने जांच किया, देखा कि कुछ क्वेश्चन जो है बोलने में, आंसर बोलने में जो है मिस्टेक हो गई है। वो वीडियो जो है आपको थोड़ी देर में अपडेट हो जाएगी, आप लोग सभी कोई जो है उस वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिएगा, ठीक है। History, पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, ये तीन इसमें जो है मैंने जब क्लास आप लोग का जो लिया था और बीच में छुट्टी होने वाली थी, इसलिए मैंने वो सारे चीजें रिकॉर्ड करके चले गया था ताकि आप लोग क्लास मिस ना हो। तो इस वजह से कुछ क्वेश्चन जो है जल्दबाजी में इसमें मिस्टेक हो गई है, तो आप लोग को अपडेट कर दूंगा, आप लोग वो बार वो वीडियो दोबारा से देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है हम लोग को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वो किस तिथि को आरंभ हुआ था? डेफिनेटली सभी बच्चों को क्वेश्चन पता होगा कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति जो किस तिथि को आरंभ हुआ था। फटाफट से आप लोग आंसर कीजिए तेजी से। चलो जी, वेरी गुड साजिया ऑफिशियल दिलनसी। चलो।
सर हमारा आंसर होने वाला है यहाँ पे 10 मई, ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इसकी एक्चुअल जो तिथि थी स्टार्ट होने की वो 31 मई को थी। डेफिनेटली आप लोग को पता होगा एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की पूर्व तिथि जो है वो क्या थी, पूर्व घोषित तिथि क्या थी, वो 31 मई थी, बट तात्कालिक कारण जो कि चर्बी वाला कारतूस था जिसकी वजह से ये 10 मई को स्टार्ट हो गया। और ये विद्रोह किसने किया था, तो ये सैनिकों ने किया था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी में जो सैनिक थे ईस्ट इंडिया कंपनी में, जिसकी स्थापना 1600 ईस्वी को होती है, उसी में जो है भारतीय कुछ सैनिक होते हैं और जहाँ पे अफवाह फैलती है चर्बी वाला कारतूस, इसी वजह से 10 मई को मेरठ से ये आंदोलन जो शुरू हो जाती है। लेकिन एक्चुअल में इसको 31 मई होना था और इसी वजह से जल्दबाजी में होने की वजह से भी जो है इस आंदोलन में जो है भारतीय लोगों की जो हार हो जाती है और ये उस टाइम पे आजादी नहीं मिल पाते, नहीं तो अठारह सौ सत्तावन को ही आजादी मिल चुकी होती। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा है गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो कहाँ स्थित है, फटाफट से बताइए तेजी से। क्वेश्चन नंबर 5 का आप लोग क्या आंसर करेंगे। चलो जितने बच्चे जुड़े हैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जो है लाइक कर दीजिएगा। देखो मैं अभी देख रहा हूं इतने बच्चे जुड़े हैं लेकिन अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए। जितने बच्चे जुड़े हैं जितने नंबर उतना आप लोग का लाइक का भी नंबर होना चाहिए, ठीक है। तो आप लोग को भी अच्छा लगेगा कि क्या बात है, जितने बच्चे जुड़ रहा हूं सबके सब जो है लाइक किया होगा, तो इसलिए आप लोग कोई भी कंजूसी नहीं करेंगे लाइक करने में, सबको लाइक करते चलेंगे, ठीक है। चलो जी, तो यहाँ पे हमारा पूछ रहा है गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है, तो देखो इंडिया गेट के पूछे तो आपको तो दिल्ली बताना है, लेकिन यहाँ पे गेटवे ऑफ इंडिया पूछा तो आपको मुंबई बताना है, जबकि उसका नाम पहले बंबई था, मुंबई का नाम, ठीक है। इसकी स्थापना 1911 को होती है। डेट एग्जाम में पूछा जाता है कि इंडिया गेट के, गेटवे ऑफ इंडिया के निर्माण जो है कब हुआ था, तो 1911। इंडिया गेट का निर्माण पूछे तो आपको बताना है 1931, ठीक है। दोनों डेट काफी इंपॉर्टेंट है, दोनों क्वेश्चन एग्जाम में सिमिलरली पूछा जाता है, ठीक है। चलो जी, बिल्कुल आप लोगों का आंसर करेक्ट आंसर आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को इंडिया गेट का निर्माण। देखो क्वेश्चन पूछ लिया यहाँ पे, है ना, इंडिया गेट का निर्माण जो है कब हुआ था, बताया अभी आप लोग को मैंने। इंडिया गेट का निर्माण जो है 1931 को, ऑप्शन अपना सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा 6 नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। ऑप्शन सी सभी का आंसर आना चाहिए। बहुत ही शानदार, लाजवाब, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़े हम लोग, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछ रहे हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 7, ध्यान से देखिए, करा कि भारत में रेलवे की शुरुआत जो है कब हुई थी, जल्दी से आंसर कीजिए। भारत में रेलवे की शुरुआत जो है कब हुई थी, डेफिनेटली सभी बच्चों को पता होगा। आई होप कि क्वेश्चन बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है एंड सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन सी पे, ठीक है। 1853 को भारत में रेलवे की शुरुआत होती है, ऑप्शन हमारा सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इसी क्रम में आपको एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि बिहार में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी, तो बिहार में रेलवे की शुरुआत 1860 को हुई थी, ठीक है। सर्वप्रथम रेल जो है कब चली थी, सर्वप्रथम रेल जो है 1825 को चली थी, या फिर हम कह सकते हैं कि विश्व में सबसे पहले रेल जो है कब चली थी, तो विश्व में सबसे पहले रेल 1825 को चली थी। कहां पे चली थी, तो लंदन में चली थी। बात करके भारत में रेलवे लाइन बिछाने की योजना कब बनाई गई थी, तो योजना बनाई गई थी 1832 को। कब, 1832 को भारत में रेलवे लाइन होनी चाहिए, इसकी योजना बनाई गई थी 1832, याद रखेंगे ये सारी चीजें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछ रहे हैं क्वेश्चन नंबर 8 करा कि वास्को डिगामा भारत कब आया था। देखो वास्को डिगामा के बारे में पूछ रखा है, वास्को डिगामा भारत कब आया था, और डिफरेंस को पता होगा वास्को डिगामा जो कि भारत आने के लिए समुद्री मार्ग द्वारा भारत की खोज की थी, ठीक है। तो बोलेंगे सर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा हमारा चौदह सौ अंठानवे, ऑप्शन अपना ए करेक्ट होने वाला है। वास्को डी गामा जो कि पुर्तगाली यात्री था, प्रथम पुर्तगाली यात्री, प्रथम यूरोपियन जो कि भारत आया था चौदह सौ अंठानवे को, बीस मई चौदह सौ अंठानवे। डेट भी कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ये कहाँ पे आया था, तो ये कालीकट जगह पे आया था जो कि केरल में है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए बिल्कुल काफी इजी क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन आप लोग को बार बार रिवीजन करते रहना है ताकि एग्जाम में किसी तरह की भी गलत फहमी ना हो, किसी तरह भी कंफ्यूजन ना हो, ताकि आप लोग एक भी क्वेश्चन को मिस्टेक नहीं करें। अधिक से अधिक जितना हो सके आप अभी रिविजन पे ध्यान देंगे तो मेरे ख्याल से जो है आपका जो है मार्क्स में जो एक नंबर तक की कटौती नहीं मिलेगी। खैर हम लोग को ब्रिटिश शासन काल में भारत में धन प्रवास का जो सिद्धांत वो किसने प्रतिपादित किया था? चलिए फटाफट से देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन का आप लोग क्या करेंगे तेजी से जल्दी से। बिहार में अठारह सौ साठ को अगर ट्रेन चली तो भारत में अठारह सौ तिरपन, कुछ कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया। मतलब अठारह सौ तिरपन को भारत में चली, उसके सात साल बाद बिहार में चली, नहीं समझ रहा है। कौन बोल रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, ऑफिशियल हमीरा बोल रहे हैं। इसमें समझने की क्या बात है, भारत में अठारह सौ तिरपन को चली थी, वो चली थी मुंबई में, मुंबई से थाने के बीच में, ठीक है। जबकि बात करें अपना बिहार के बारे में तो अपना बिहार में अठारह सौ साठ को चली थी, सात साल के बाद में। पहले चले थे मुंबई से थाने जो कि भारत में, लेकिन अगर बिहार की बात करें, हम लोग का बिहार में अठारह सौ साठ को चले, सात साल बाद यहाँ से, तो इसमें क्या समझने की बात है, मुझे भी समझ नहीं आया कुछ क्वेश्चन आपका। चलो फिलहाल आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा क्वेश्चन नंबर नाइन का आप लोग आंसर दीजिए फटाफट से। चलो नाइन में क्वेश्चन का आप लोग का आंसर नहीं आ रहा है, कृपया अलग लगा रहा है। कुछ आप लोग को ब्रिटिश शासन काल में भारत में धन प्रवास का सिद्धांत जो किसने दिया था, दादा भाई नौरोजी। ऑप्शन यहाँ पे आप लोग को बी पे करेक्ट करना है, हमारा आंसर ऑप्शन बी बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, कह कि भगत सिंह को फांसी जो है वो कब दी गई थी? डेफिनेटली सभी को पता होगा भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी, जल्दी से आंसर कीजिए तेजी से। चलो फटाफट से सभी का आंसर चाहिए, भगत सिंह को फांसी जो दी गई थी वो कब दी गई थी? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। ऑप्शन अपना ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा, सभी का ऑप्शन ए आना चाहिए। कुछ बच्चे ऑप्शन सी बता रखे हैं, क्या कर रहे हो आप लोग जी? चलो कुछ बच्चे बी भी बता रखे हैं। चलो ऑप्शन अपना ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किसे पराजित किया था? बताओ, हेमू होगा, राणा सांगा होगा, या फिर आपका इब्राहिम लोदी? तो सर आंसर ऑप्शन बी पे करेक्ट जाएगा, इब्राहिम लोदी। अठारह सौ छब्बीस में, सॉरी पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत की प्रथम युद्ध होती है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें बाबर जो है इब्राहिम लोदी को पराजित कर देता है, हरा देता है। ऑप्शन यहाँ पे बी सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर आना चाहिए, ठीक है।
आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा हम लोग को, अकबर के दरबार का प्रख्यात गायक जो है वो कौन था? अकबर के दरबार का प्रख्यात गायक, थोड़ा सा तानसेन हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे ए हम लोग करेक्ट करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन ए डेफिनेटली सभी का करेक्ट आंसर आ रहा है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखे हम लोग को, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टीन देखिए, ताजमहल जो कि किस नदी के किनारे से, बताओ थर्टीन का आप लोग क्या आंसर करें फटाफट से। देखिए काफी शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बच्चे बच्चों को क्वेश्चन बताओगे कि ताजमहल जो है यमुना नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन यहाँ पे बी जगह, ताजमहल जो है शाहजहां ने निर्माण कराया था। ताजमहल जो है शाहजहां मुमताज की याद बनाया था, मुमताज जो कि आसफ खां की बेटी थी, ठीक है। इतने सारी चीजें याद रखना क्योंकि एग्जाम में सारे क्वेश्चन आते हैं। सोलह कुल की नीति जो है, सोलह कुल की नीति आ, वो जो है किसकी है? देखो सोलह कुल जिसका मतलब होता है सार्वभौमिक शांति, जो कि इसके नीति की बात करें तो इसकी नीति जो है वो अकबर संबंधित है, अकबर की नीति है ये। ऑप्शन अपना बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होने वाली है। जितने अच्छे भी बता रखे हैं बिल्कुल आपको सुझाइए, बिल्कुल आपका आंसर सही हो गया है, ठीक है। चलो जी वेरी गुड वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देखिए ध्यान से, क्वेश्चन क्या पूछ रखा हम लोग को, किस मुगल शासक ने हिंदुओं पर जजिया कर जो हटा दिया था? बताओ, बाबर होगा, जहांगीर होगा, अकबर होगा या फिर शाहजहां होगा? पूछ रहे किस मुगल शासक ने हिंदुओं पर से जजिया कर समाप्त कर दिया। सबको पता होगा कि जजिया कर जो समाप्त करने वाले थे वो थे अकबर। ऑप्शन यहाँ पे बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बात करें ये जजिया कर समाप्त कब किया था, तो ये किया था आपका पंद्रह सौ उन्यासी को जो है जजिया कर पूरी तरह से कंप्लीटली समाप्त कर दिया था। अकबर ने पहली बार जजिया कर पंद्रह सौ चौसठ को समाप्त किया था, फिर ये जो है पंद्रह सौ पचहत्तर में, पंद्रह सौ पचहत्तर में दोबारा लागू किया और पंद्रह सौ उनासी को जो है ये फाइनली जो है क्या करते हैं, जजिया कर समाप्त कर दिया था। तो ध्यान देंगे अकबर ने जो जजिया कर समाप्त किया था। फिर उसके बाद एक सौ साल बाद जो है औरंगजेब, कौन आते हैं औरंगजेब, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ औरंगजेब, जो कि अठारह से सॉरी सोलह सौ उनासी को दोबारा से जजिया कर को लागू करता है, ठीक है। औरंगजेब ने सोलह सौ उनासी को उनासी को दोबारा जजिया कर लागू करता है। ये सब चीजें आप लोग को याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन पूछ रखे हम लोग को, रूस में भारत विधा का जनक जो है वो किसे कहा जाता है? रूस में भारत विधा का जनक कई बार एग्जाम में देखने को मिले होंगे आप लोग को। जी एस लिविदेव को जो है रूस में भारत विधा का जनक कहते हैं। ऑप्शन अपना सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होने वाली है, ठीक है। चलो जी बहुत अच्छा शानदार, बिल्कुल आप लोगों का आंसर जो करेक्ट आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो क्या पूछ रखा है, कह रहा कि यूनेस्को द्वारा यूनेस्को द्वारा किस वर्ष हम्पी विश्व धरोहर स्थल जो है घोषित किया गया था? क्या वो अठारह सौ छप्पन होगा, उन्नीस सौ दो होगा? ये तो नहीं होगा, चलो ये भी नहीं होगा। आप बताओ यहाँ पे अठारह सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ छियासी। चलो ऑप्शन यहाँ पे आपका डी बिल्कुल करेक्ट होने वाला है, उन्नीस सौ छियासी।
सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन अपना डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। बिल्कुल आप लोगों ने भी करेक्ट किया है, बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, देखिए ध्यान से क्या पूछ रखा है। कह विजयनगर का महानतम शासक कौन था? डेफिनेटली क्वेश्चन आप लोगों को पता होगा। चलिए फटाफट से आप लोग आंसर कीजिए, क्या आंसर करेंगे सर? विजयनगर का महानतम पूछ रखा है, ये क्वेश्चन तो हम लोगों ने कई बार पढ़ रखा है। कृष्णदेव राय जो कि विजयनगर का महानतम शासक थे, ऑप्शन यहाँ पे अपना बी बिल्कुल करेक्ट होगा। कृष्णदेव राय जो कि तुलु वंश थे, एग्जाम में पूछा जाता है कि कृष्णदेव राय कौन से वंश से संबंध रखता है, ये हो जाएगा तुलु वंश से। कौन से वंश से? तुलु वंश, जो कि क्या कहते हैं विजयनगर साम्राज्य का तीसरा वंश था। ये कौन सा वंश था? तीसरा वंश था। पहला वंश जो था संगम वंश था, याद रखेंगे विजयनगर साम्राज्य का पहला वंश कौन था? संगम वंश था, याद रखेंगे। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है कि किस वंश ने विजयनगर साम्राज्य पे जो पहला शासक किया, तो संगम वंश। उसके कौन से राजा थे? तो हरिहर बुक्का, जिसकी स्थापना तेरह सौ छत्तीस में किया था विजयनगर साम्राज्य की। हरिहर बुक्का दोनों की संगम वंश के थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हम लोग को, कह रहा है कि हम्पी किस राज्य से संबंधित है। सबको पता होगा हम्पी के बारे में पूछ रखा है, तो हम्पी अपना यहाँ पे विजयनगर बिल्कुल करेक्ट होगा। ऑप्शन डी पे आप लोग को फाइनली करेक्ट आंसर करना है, ठीक है। ऑप्शन डी सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, वेरी गुड, शाबाश। आगे बढ़े हम लोग, चलिए आगे देखो क्वेश्चन क्या पूछ रखा हम लोग को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। देखो ये भी क्वेश्चन मैंने आपको बता चुका हूँ। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर बुक्का संगम वंश के थे, ठीक है। उन्होंने ही तेरह सौ छत्तीस में किया था। ऑप्शन आप लोग को सी पे टिक करना है, ठीक है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन सी अपना बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाली है। बहुत ही जबरदस्त, शानदार, लाजवाब, सभी का आंसर लगभग सही आया हुआ है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन को देखिए ध्यान से, क्वेश्चन को देखना आप लोग को, ये भी क्वेश्चन काफी शानदार लाजवाब क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको पूछ रखा है अंगुत्तर निकाय के अनुसार महाजनपद की संख्या जो कितनी है। यह अंगुत्तर निकाय क्या है? अंगुत्तर निकाय जो कि जिसका संबंध जो है बौद्ध धर्म से, ध्यान देंगे किस धर्म से। एग्जाम में एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि अंगुत्तर निकाय का संबंध किस धर्म से है? बौद्ध धर्म से, ठीक है। बौद्ध धर्म में ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, जिसपे अनुसार जो महाजनपद की संख्या की जो जानकारी मिलती है वो सोलह मिलती है। कितनी मिलती है? सोलह मिलती है। ऑप्शन अपना यहाँ पे बी बिल्कुल सभी का करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है, जो कि बिल्कुल आप लोग आंसर सही कर रखे हैं। अंगुत्तर निकाय हो गया, उसी तरह से दो अनुयायी है बौद्ध धर्म के, हीनयान और महायान, स्तूप हो गया, त्रिपिटक हो गया, ये सारे चीज का संबंध कि बौद्ध धर्म से। एग्जाम में आप लोग को यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए आप लोग को रिवीजन करते रहना जितना अधिक से अधिक हो सके, क्वेश्चन को रिपीट करते रहना, सुनते रहना, क्योंकि सुनेंगे दस बार तो एक बार जरूर आपके दिमाग में वो ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। मगध साम्राज्य की स्थापना किसने किया सर? मगध साम्राज्य पूछ रखा है, ये तो क्वेश्चन आप लोग को दिख रहा है ना। मगध साम्राज्य क्या हो जाएगा? अजातशत्रु होगा या बिंबिसार होगा या फिर उदयन होगा, बताओ। ट्वेंटी टू का आप लोग क्या आंसर करेंगे फटाफट से आंसर। सर ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए जाएगा, बिंबिसार ने मगध साम्राज्य की स्थापना किया था। मगध साम्राज्य के बाद जो है पाटलिपुत्र जो है ये अजातशत्रु जो कि उदयन के पिता थे, ठीक है, इसने बसाया था। बट पूरी तरह जो है कभी कभी पूछता है पाटलिपुत्र स्थापना किसने किया था, उदयन ने किया। अगर उदयन नहीं दिया रहे तो अजातशत्रु को आप लोग को टिक कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर उदयन दिया रहे तो आप उदयन देंगे, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और कुछ बच्चे कंफ्यूज भी हुए थे इसमें कि उदयन मारेंगे अजातशत्रु मारेंगे। उदयन नहीं रहे तो आपको अजातशत्रु मारना, अगर अजातशत्रु भी रहे, उदयन रहे, तो आपको उदयन टिक करना है। कहना चंद्रगुप्त मौर्य का शासन काल जो है वो क्या था, बताओ फटाफट से। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग क्या करेंगे, 23 नंबर क्वेश्चन फटाफट से आप लोग को आंसर करना है, जल्दी से तेजी से। चलो जी, चंद्रगुप्त का शासन की बात करें तो एक्चुअल में डेट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बात करें तो हमारा 321 टू 298 बीसी होगा, ठीक है। बट यहाँ पे आपको ऑप्शन डी पे टिक करना है क्योंकि सिमिलर यही क्वेश्चन आप लोग को आसपास में मिलता है ऑप्शन, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे जितने बच्चे डी लगाना है बिल्कुल आपका आंसर सही होने वाला है, बिल्कुल आपका आंसर करेक्ट हो चुका है। आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 24 को देखिए, काफी शानदार क्वेश्चन है। विक्रमादित्य की उपाधि जो है किस सम्राट ने ग्रहण की थी? विक्रमादित्य, विक्रमादित्य की जो उपाधि जो सम्राट मतलब कौन से सम्राट थे, वो थे आपका चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। चंद्रगुप्त द्वितीय ऑप्शन अपने यहाँ पे बी करेक्ट हुआ, इसी को हम लोग चंद्रगुप्त विक्रम आदित्य के नाम से जानते हैं, ऑप्शन बी जगह। चंद्रगुप्त प्रथम जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय के क्या थे, दादा थे। कौन थे? दादा थे। अक्सर बच्चे को कंफ्यूज ये होता है कि चंद्रगुप्त प्रथम अगर बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य जगह। देखो इस हुआ आप लोगों को ट्वेल्थ में जो तीन चंद्रगुप्त के बारे में पढ़ते हैं, एक चंद्रगुप्त मौर्य और एक चंद्रगुप्त प्रथम और एक चंद्रगुप्त द्वितीय। तो चंद्रगुप्त मौर्य और चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में ज्यादा जानकारी मिलती है, बट चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में इतना जानकारी नहीं मिलती, तो बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि दो ही चंद्रगुप्त है, एक चंद्रगुप्त मौर्य उसी को प्रथम कहते हैं और जो चंद्रगुप्त द्वितीय है इसको चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर विक्रमादित्य कहते हैं, जो कि आपकी गलतफहमी को आज दूर कर लीजिए। तीन चंद्रगुप्त में पढ़ते हैं, एक चंद्रगुप्त मौर्य जो कि मौर्य वंश के थे और एक चंद्रगुप्त प्रथम और चंद्रगुप्त द्वितीय, ये दोनों जो है गुप्त वंश के थे। कौन से वंश के थे? गुप्त वंश के दो शासक, जिसका नाम चंद्रगुप्त प्रथम, ये इतना फेमस नहीं रहा आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, और ये जो है चंद्रगुप्त द्वितीय, इसके बारे में ज्यादा जानकारी मिलती है हमको क्लास ट्वेल्व में, इसलिए हम लोग जो है ज्यादा इसको और चंद्रगुप्त मौर्य को जानते हैं, ठीक है। और बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि चंद्रगुप्त प्रथम जो चंद्रगुप्त मौर्य होते हैं, तो ऐसा आप लोग को कंफ्यूज नहीं रखना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 पूछा रखा है, अशोक किस वंश का शासक था? फटाफट से बताइए, अशोक जो है वो किस वंश का शासक था? जल्दी से आंसर कीजिए तेजी से। चलो जी, हम्म अशोक सबको पता है ना, अशोक हमारा जो है वो मौर्य वंश का हो जाएगा, ऑप्शन अपना यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मौर्य वंश का शासक था, मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था मौर्य वंश की स्थापना, और चंद्रगुप्त मौर्य का पोता था अशोक, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे आप लोग का बी करेक्ट होगा। ये दो सौ उनसत्तर बीसी को जो है अपना जो राज अभिषेक किया था, अपना राजगद्दी जो है लिया था, और साथ ही साथ जो है दो सौ इकसठ बीसी को जो है दो सौ इकसठ बीसी को क्या किया, एक युद्ध किया जिसमें कलिंग की युद्ध कहते हैं, ठीक है, जिसका मतलब प्रमाण जो तेरहवें शिलालेख में मिलता है दो सौ इकसठ बीसी को, और ये सबसे जो है महान युद्ध था इसके जिंदगी को परिवर्तन करने के लिए, ठीक है। अशोक का कलिंग युद्ध का वर्णन जो तेरहवें शिलालेख मिलता है, कब हुआ था ये युद्ध? दो सौ इकसठ बीसी को। अशोक का राजाभिषेक कब हुआ था? दो सौ उनसत्तर बीसी। ये डेट आप लोग को याद रखना हर हाल में। मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? बताओ फटाफट से। 26 का आप लोग क्या आंसर करेंगे सर? मौर्य साम्राज्य पूछ रखा है, डेफिनेटली अभी मैंने आप लोग बताया था मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक चंद्रगुप्त मौर्य, इन्होंने ही मौर्य वंश की स्थापना किया था चाणक्य की सहायता से। चाणक्य इसके प्रधानमंत्री थे और हराया था किसको? तो हराया था किसको हराया था? धनानंद को हराया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जो कि नंद वंश के अंतिम शासक थे। कह रहा है कि महाभारत की रचना जो है किस भाषा में हुई थी? डेफिनेटली सभी को पता होगा कि महाभारत जो है, महाभारत की रचना जो है संस्कृत भाषा में हुई थी। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, ऑप्शन अपना ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होने इस क्वेश्चन का, ठीक है। जितने बच्चे ऑप्शन बता रखे हैं बिल्कुल आपका आंसर सही होने वाला है। महाभारत की रचना संस्कृत भाषा में थी। महाभारत की रचयिता कौन है? तो वेद व्यास है, याद रखिए। महाभारत का युद्ध जो है कितने दिनों चला था? तो अट्ठारह दिनों तक चला था। और साथ ही साथ बोलते हैं महाभारत का युद्ध जो है कौन से मैदान में होता है? तो कुरुक्षेत्र के मैदान में होता है। ये कुरुक्षेत्र कहाँ पे है? तो कुरुक्षेत्र ये आपका हरियाणा में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 28 पूछ रखा है, पुराणों की संख्या कितनी है? ध्यान देंगे, पुराणों की संख्या पूछ रखा है। महाभारत का युद्ध अठारह दिन तक, पुराणों की संख्या अठारह दिन, और महाभारत के अनुसार पर्वों की संख्या जो अठारह। ये तीन अठारह अठारह कॉमन है, आप लोग को याद रखना है। इस क्वेश्चन का आंसर फिलहाल ऑप्शन सी पे आप लोग को टिक करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कह कि आश्रम व्यवस्था में कितने प्रकार के आश्रम का उल्लेख है? आश्रम व्यवस्था में जो है कितने प्रकार के आश्रम का उल्लेख है? फटाफट से आप लोग बताइए 29 का क्या आंसर करेगा जल्दी से तेजी से। तो आश्रम व्यवस्था में चार प्रकार के आश्रम का उल्लेख है, ऑप्शन बी पे आप लोग को टिक मारना है। कितने प्रकार के? चार प्रकार के आश्रम का उल्लेख है। ध्यान देंगे इस क्वेश्चन का आंसर सभी का ऑप्शन बी पे आना चाहिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, क्वेश्चन नंबर थर्टी का कि अश्वमेध यज्ञ का आयोजन क्यों किया जाता था? बताइए फटाफट से। थर्टी नंबर क्वेश्चन का आप लोग क्या आंसर करें जल्दी से तेजी से आंसर। अश्वमेध यज्ञ, तो अश्वमेध यज्ञ का आयोजन जो किया जाता था वो शाही संप्रभुता के लिए। किसके लिए? शाही संप्रभुता। ऑप्शन ए पे आप लोग को टिक करना है। जितने बच्चे ऑप्शन बता रखे हैं बिल्कुल डेफिनेटली आपका आंसर सही होगा। और बहुत से बच्चे यहाँ पे सी और डी बता रखे हैं जो कि बिल्कुल आपने गलत कर चुका है। और यहाँ पे जितने बच्चे ऑप्शन बता रखे हैं आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सभी बच्चों को लगभग पता होगा। फटाफट से आंसर कीजिए इस क्वेश्चन का आंसर, देखता हूं कि आप लोग सही कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। सॉरी सर लेट हो गया, सादिया खातून, चलो जी कोई नहीं, बट ज्यादा ही कुछ लेट हो गया, इसलिए आप लोग कह रहा हूं कि क्लास को हर एक बच्चे तक शेयर किया करो, लाइक भी किया करो, लेकिन लाइक वगैरह करते नहीं। लाइक करते तो यूट्यूब क्या करता है, लोगों को सजेस्ट करता है, तो आप लोग नहीं चाहते हैं कि लोगों को सजेस्ट करे, लाइक कर दिया करो यार, क्या कर रहे हो आप लोग, और शेयर भी किया करो। हर हाल में आपको हर एक बच्चे तक शेयर करना है, लेकिन आप लोग बात नहीं मानते, पता नहीं आखिरी जिद्दी क्लास के आप लोग स्टूडेंट हैं। कह रहे हैं हम लोग को आंसर जो हो जाएगा उन्नीस सौ यहाँ पे छह, मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह, सभी को आंसर बताओगा ऑप्शन बी यहाँ पे डेफिनेटली सभी का करेक्ट आंसर चाहिए। बहुत अच्छा, वेरी गुड। आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टी टू को देखिए, क्या क्वेश्चन पूछ रखा है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? देखो ये क्वेश्चन पे अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं और आज तक जो है आप लोग लगभग बहुत से बच्चे भी अभी तक कंफ्यूज में है ये। बताओ फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। चलो जी, सादिया सना से बोले यस सर मैं महाजिद्दी हूँ। हाँ लग तो रहा है कुछ कुछ तो अक्सर मैं ज्यादातर मुझे देखने के लिए जो इतने गर्ल्स होते हैं ना, वो गर्ल्स लगता है कि सबसे ज्यादा जिद्दी होती है, क्योंकि नाम में भी लिखते हैं, लिखे रहता है जिद्दी गर्ल, है ना, इसलिए लगता है कि जित-, जितने भी लड़कियां लगता है कि वही लोग लाइक नहीं कर रही है, बाकी लड़के लोग कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि मैंने तो आज तक नाम में नहीं देखा किसी का जिद्दी बॉय, जिद्दी गर्ल जरूर सुने।
चलो जी, देखो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल सर यहाँ पे प्रथम जो पूछ रखा है लॉर्ड माउंटबेटन पर टिक करना, ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन बी जितने बच्चे बता रखे हैं बिल्कुल एब्सोल्युटली करेगा। और अभी भी मुझे देखने को मिल रहा है काफी बच्चे, कुछ बच्चे ऑप्शन ए की तरफ भाग रहे हैं, सी राजगोपालाचार्य मेरा माथा पागल कर देंगे आप लोग। ये क्वेश्चन इतना बार समझाने के बाद भी आप लोग जो आंसर को गलत कर रहे हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम पूछ रखा है, प्रथम में सी राजगोपालाचार्य आ ही नहीं सकता जी, ये सबसे लास्ट था, सबसे लास्ट था। अगर स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय पूछता तब आपको सी राजगोपालाचार्य माना, सी राजगोपालाचार्य एक भारतीय व्यक्ति थे और जबकि लॉर्ड माउंटबेटन एक अंग्रेज थे। उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत हमारा आजाद हुआ तब उसका नाम पड़ा स्वतंत्र भारत। तो स्वतंत्र भारत के प्रथम कौन हो जाएगा? लॉर्ड माउंटबेटन हो जाएगा। ये उन्नीस सौ अड़तालीस तक रहा, भारत आजाद हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो एक साल जो रहा तो ये प्रथम यही ना रहा। उन्नीस सौ अड़तालीस को सी राजगोपालाचार्य बना और उन्नीस सौ पचास को खत्म हो गया। तो हमारा लास्ट होगा सी राजगोपालाचारी, ना कि प्रथम होगा। हाँ, प्रथम भारतीय पूछता तो आप टिक कर सकते हैं ऑप्शन ए पे, ठीक है। इतना इजी क्वेश्चन इतना बार समझाने के बाद भी आप लोग जो है ना वही का वही हाल रहता है। इसलिए कहता हूँ बार बार डेली आप लोग रिवीजन करिए, कोशिश करिए कि बार बार क्वेश्चन को रिवीजन करें ताकि आप गलत ना करें। कर हम लोग को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष के बारे में पूछ रखा है, क्या बता दोगे आप लोग? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, बिल्कुल आपको आंसर आना चाहिए ऑप्शन ए पे एनी बेसेंट। एनी बेसेंट जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थे और इसकी स्थापना जो हुई थी अठारह सौ पचासी को। ध्यान देंगे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है इंडियन कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो अठारह सौ पचासी, ठीक है। इसके संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम, डेफिनेटली सभी को पता होगा, रिवीजन करते रहना है। जय हिंद का नारा जो है वो किसने दिया था? जय हिंद के बारे में पूछ रखा, डेफिनेटली बताएंगे। जय हिंद का नारा जो है एक्चुअल में बात करें तो एक इलाहाबाद क्या कहते हैं कि हैदराबाद के एक व्यक्ति, नाम तो मुझे याद नहीं है, दिया था, बट वो इतना वायरल नहीं हुआ था। उसी नारे को जो है सुभाष चंद्र बोस ने दिया था तो पूरी तरह से वायरल हो गया। इतिहासकार का मानना है, ये मेरा नहीं कहना, ठीक है। तो ऑप्शन इस क्वेश्चन का डी जो का सुभाष चंद्र बोस ने जय हिंद का नारा दिया था। एक्चुअल में नारा जो था एक हैदराबादी व्यक्ति, जो नाम मुझे अभी क्लियर याद नहीं है, तो वो दिए थे, बट वो वायरल नहीं था, बट सुभाष चंद्र बोस ने दिया, तो ये नारा जो काफी तेजी से वायरल हो गया और इसका नाम पड़ गया सुभाष चंद्र बोस के नाम पे जय हिंद का नारा, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे डी आपका करेक्ट आंसर आना चाहिए। आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 35, द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ था? बताओ फटाफट से, काफी इजी जबरदस्त क्वेश्चन है। द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में पूछा है कब आरंभ हुआ था, देख लो क्वेश्चन को ध्यान से। पैंतीस तो बिल्कुल भी नहीं है, तो फिर सैंतीस ये भी नहीं है, पैंतालीस को तो खत्म हुआ था, अच्छा बयालीस जी, बयालीस को तो कुछ नहीं हुआ था, उनचालीस को शुरू हुआ था, आपका ऑप्शन सी पे करेक्ट होगा यहाँ पे, ठीक है। थर्टी फाइव का ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। कुछ बच्चे ऑप्शन नहीं बता रखे हैं, ध्यान देंगे क्वेश्चन को मिस्टेक नहीं करना है, ये सब क्वेश्चन को कैसे मिस्टेक करो। पाकिस्तान एवं स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में कब, पाकिस्तान एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में कब अस्तित्व में आया था?
यानी पाकिस्तान का जो है उदय कब हुआ था? तो ये हुआ था 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। हमारा भारत जो है 15 अगस्त को आजाद हुआ था, इससे एक दिन पहले जो पाकिस्तान को अलग कर दिया गया। और ऑप्शन सी यहाँ पे आपका आंसर करेक्ट आंसर 36 का ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड। आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37, संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष पूछ रखा है। डेफिनेटली ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आए हुए हैं और आप लोग ईमानदारी के साथ पूरा आंसर सही करने की कोशिश करेंगे। देखो बताओ यहाँ पे क्या आंसर होगा, तो भीमराव अंबेडकर ऑप्शन ए पे आप लोग को टिक मारना है। हमारा आंसर ऑप्शन ए जाएगा 37 नंबर क्वेश्चन का। लगभग बच्चे तो ऑप्शन बता रखे हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऑप्शन सी की तरफ जा रहे हैं। डॉक्टर सच्चिदानंद सिंह ये हमारे जो है अस्थायी सदस्य थे। संविधान सभा के अस्थायी सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिंह थे। संविधान सभा के अध्यक्ष जो है राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर थे, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोग को याद रखना है, क्लियर। चलिए आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो भीमराव अंबेडकर को संविधान का पिता भी कहते हैं और भीमराव अंबेडकर जो है प्रथम पहले कानून मंत्री भी थे। भारत जो है कब गणतंत्र हुआ था, डिफरेंस को पता होगा। गणतंत्र का मतलब जो हमारा संविधान हुआ था वो लागू कब हुआ था, तो बिल्कुल सही बच्चों को पता होगा कि संविधान जो लागू हुआ था अपना 26 जनवरी 1950 को, तब से हम लोग हर वर्ष जो है 26 जनवरी के नाम से जो है गणतंत्र दिवस मनाते हैं, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। बहुत अच्छा, लाजवाब, शानदार। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन उनचालीस को देखिए ध्यान से क्या पूछ रहे हैं आप लोग। कह रहा है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे। डेफिनेटली बताएंगे आप लोग, प्रथम गृह मंत्री की बात हो रही है। जल्दी से आंसर कीजिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग क्या करेंगे। प्रथम गृह मंत्री वल्लभ भाई पटेल होगा, सी राजगोपालाचारी होगा, राजेंद्र प्रसाद होगा या फिर मौलाना आजाद होगा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन जल्दी से आंसर कीजिए जी। वेरी गुड, शानदार। सर प्रथम गृह मंत्री क्वेश्चन का वल्लभ भाई पटेल पे ऑप्शन पर टिक करना है। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल करेक्ट हुआ उनचालीस नंबर क्वेश्चन का ना। चलिए जी बहुत अच्छा, बिल्कुल आप लोगों ने आंसर सही ऑप्शन चुना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस को देखिए ध्यान से। कह रहा कि पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था। डेफिनेटली बच्चे बच्चों को क्वेश्चन बताओगा और कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। फटाफट से देखिए कि पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री की बात करें सर लियाकत अली जाएगा, ऑप्शन बी पे आप लोग को टिक मारना है, है ना। Liaquat Ali is the right answer, option B. आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन के हमको रामानंद के शिष्य कौन थी, ये भी तो क्वेश्चन कई बार रिपीट हुए। बताओ एक चालीस नंबर क्वेश्चन का आप लोग क्या आंसर करोगे, रामानंद के शिष्य के बारे में पूछ रखा है, फटाफट से आंसर कीजिए जल्दी से। चलो देखो रैदास होगा, बिल्कुल रैदास होगा, धन्ना एवं पीपा, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, ठीक है। ऑप्शन डी पे आप लोग को ही टिक मारना है। इकचालीस नंबर क्वेश्चन का सभी का आंसर ऑप्शन डी आना चाहिए। बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। हाँ जी आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे देखिए क्वेश्चन हम लोग क्या पूछ रहे हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस, तलवंडी किसका जन्म स्थान था। फटाफट से देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग क्या करेंगे। तलवंडी के बाद पूछ रहे कबीर होगा, रैदास होगा, नानक होगा या फिर आपका मीराबाई होगा। सर तलवंडी गुरु नानक का जन्म स्थान था ना, ऑप्शन यहाँ पे आप लोग को बी पे टिक मारना है, है ना। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा। 42 का जितने अच्छे बी बता रखे हैं एब्सोल्युटली आपका आंसर सही होगा। चलो जी बहुत अच्छा, कुछ ना डी बता रखे हैं, डी कहां से मारा जी ये ये देखो यही सब आप लोग का होता है, इसलिए कहता हूँ डेली रिवीजन करने के बाद भी ये हाल है तो क्या हाल होगा आपका एग्जाम में। कह रहा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो है कहाँ, बताओ फटाफट से। 43 का आप लोग क्या आंसर करोगे? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पूछ रखा है, डेफिनेटली सभी बच्चों को पता होगा। तो अपना आंसर जो होने वाला है वो होने वाला है अजमेर, ऑप्शन डी यहाँ पे आपको करेक्ट करना है। दिल्ली में जो है निजामुद्दीन औलिया की दरगाह है, और बात करें हम लोग आगरा में तो आगरा में सलीम चिश्ती की दरगाह है, ठीक है, जयपुर में नहीं है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन पूछ रखा है क्वेश्चन नंबर 44, काशी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था, बताओ फटाफट से। 44 नंबर क्वेश्चन का आप लोग को क्या आंसर करना है, जल्दी से बताओ 44 का फटाफट से आंसर। काशी में प्रसिद्ध जो संत थे वो कबीर थे, ऑप्शन बी पे टिक मारेंगे, है ना। 44 का सभी को आंसर ऑप्शन बी पे टिक लगाना है। बहुत अच्छा, वेरी गुड, वेल डन। चलिए हाँ जी, कुछ बच्चे फिर इसमें भी मिस्टेक कर रहे हो जी, हाँ सी बता रखे हैं, सी कहाँ से हो जाएगा, ऑप्शन बी। चलिए आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पूछते हैं हम लोग को, बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है? बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है बता दोगे आप लोग? बीजक में जो है कबीर के उपदेश संग्रहित है, ऑप्शन ए। कबीर के सभी जो है कविताओं का एक संग्रह जिसका नाम बीजक पड़ा, तो इसमें कबीर के सभी उपदेश को संग्रहित किए गए हैं, ऑप्शन ए पे आप लोग को टिक मारना है। कह रहा है कि ह्वेनसांग किस देश का यात्री था? ह्वेनसांग चीन का था, यूनान का था, इटली का था, मोरक्को का था। ह्वेनसांग जो कि नालंदा यूनिवर्सिटी में जो है पढ़ने के लिए आता, अभी जहाँ से मैं आया हूँ नालंदा से, है ना, वहीं पे पढ़ना, ये चीन का यात्री था जो कि नालंदा यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए आया था, शिक्षा ग्रहण हेतु आया था, ठीक है। और वहां पे देखा तो इसका चित्र भी लगा हुआ है एकदम अच्छी तरह से, है ना। ऑप्शन सी हमारा जो कि बिल्कुल करेक्ट होने वाला है, ठीक है, ह्वेनसांग चीन का यात्री था। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, करा कि तहकीक हिंद किसकी यात्रा वृत्तांत मिलता है? चाहे आपको एग्जाम पूछे तहकीक हिंद या पूछे आपको किताबुल हिंद, दोनों जो है सेम टाइप के क्वेश्चन है। फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो तहकीक हिंद जो है अलबरूनी की यात्रा वृत्तांत मिलता है, ऑप्शन ए होगा। अलबरूनी जो कि भारत आया था मोहम्मद गजनी के साथ में, और बात करें कि इसकी पुस्तक जो है तहकीक हिंद क्या कहते हैं किताबुल हिंद, दोनों जो है, दोनों का मतलब एक ही है, दोनों का अलग अलग नाम है। दोनों को ये जो पुस्तक है ये अरबी भाषा में लिखी गई है, याद रखेंगे कौन सी भाषा में, अरबी भाषा में, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है तहकीक हिंद जो है किस भाषा में लिखी गई है, तो अरबी भाषा में। कह रहा हम लोग को मौर्य काल का प्रसिद्ध यूनानी यात्री कौन था? मौर्य काल का प्रसिद्ध यूनानी यात्री जिसका नाम था मेगास्थनीज, जिसकी पुस्तक है इंडिका, जो कि यूनान से आया हुआ था। ये ऑप्शन अपना बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी। जितने बच्चे बता रखे हैं बिल्कुल जबरदस्त, वाह क्या बात है, सभी ने तो आंसर लगभग शानदार कर रखे हैं। आगे बढ़े हम लोग, क्वेश्चन यहाँ पे देखिए 49 कह रहा है कि अल बरूनी जो है किसके साथ भारत आ रखा था? ये अल बरूनी जो है वो किसके साथ भारत आया था? फटाफट से आप लोग को टिक करना है। क्या है महमूद गजनी होगा, तैमूर होगा, मोहम्मद गौरी होगा या फिर मोहम्मद बिन कासिम होगा? अभी मैंने आप लोग को बताया अल बरूनी जो है मोहम्मद गजनी के साथ भारत आया था।
ऑप्शन अपना ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होने वाली है 49 का। जितने बच्चे बता रखे हैं बिल्कुल जबरदस्त करेक्ट आंसर होने वाला है। आगे देखते क्वेश्चन पूछ रहे हम लोग को, कैप्टन हॉकिन जो कि किस मुगल शासक के दरबार में आया था, बताओ। पचास नंबर क्वेश्चन का आप लोग क्या आंसर करेंगे फटाफट से। कैप्टन हॉकिन की बात करें जो कि एक अंग्रेज थी, ये इंग्लैंड से आया हुआ था, सोलह सौ आठ को आया था इंग्लैंड से, ठीक है। किसके दरबार में, तो जहांगीर के दरबार में पहुंचा था। ये कब पहुंचा था, सोलह सौ नौ को पहुंचा था। किसके पर्पस के लिए, तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी जिसकी स्थापना सोलह सौ ईस्वी को होती है, इसी के प्रचार प्रसार हेतु ये गया था। किसके दरबार में, जहांगीर दरबार में। और ये प्रथम अंग्रेज थे जो कि मुगल काल दरबार में गया था। इससे पहले कोई भी अंग्रेज मुगल के दरबार में नहीं गया था। सोलह सौ नौ को जो है ये किसके दरबार पहुंचते हैं, जहांगीर दरबार में। कौन, कैप्टन हॉकिन। किसके लिए, तो ईस्ट इंडिया कंपनी जिसकी स्थापना सोलह सौ ईस्वी को हुई थी, इसी के प्रचार प्रसार हेतु, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहे हम लोग। कह रहा है कि आईन अकबरी कितने भागों में विभाजित है। चलो जी एक बार तो हम लोग पचास क्वेश्चन पूरा हो गया, इस खुशी में एक बार सबको जोरदार ताली मारेंगे और फटाफट से एक बार सबको लाइक कर दो जितने बच्चे जुड़े हैं, ठीक है। पचास क्वेश्चन हो गया, आप लोग पचास में से जो है कितने क्वेश्चन सही कर पाए वही मुझे फटाफट से बताइए, और इस खुशी में आप लोग जो है स्वागत तो करना है, ठीक है। पचास क्वेश्चन का पूरा हो गया ना, एक बार सबको लाइक करके बता दो जितने बच्चे जुड़े हैं, लाइक कर दो एक बार फटाफट से। चलो जी, अजय, जूही, अजीत, हाँ जी, फलक, सरोज, सादिया, आलेमा, चलो जूही, फिरदौस, फहीम, नासिया, नितेश, सनाशारा, चलो सबको आ गया, मतलब सबको आप लोग ने लाइक कर दिया एक बार बताओ, लाइक कर दिया सबको। पचास में से कितने क्वेश्चन बताए सबको? चलो जी, चालीस को नहीं, किसी ने पैंतालीस का, अच्छा चालीस प्लस, चालीस प्लस जिसका भी रिजल्ट है ठीक ठाक है, पैंतालीस प्लस है तो और अच्छी बात है, एक्सेलेंट है, लेकिन चालीस से कम है तो आपको अच्छी तरह से तैयारी करने की जरूरत है। ईमानदारी के साथ आप लोग आंसर करेंगे, ठीक है, और ईमानदारी के साथ ही बताएंगे, क्योंकि ऐसे फेक फाक बोल करके कोई फायदा नहीं है, मैं कई बार आपको बता चुका हूं, है ना। चलिए तो बिल्कुल एकदम फिर नए जोश और खरोश के साथ अब इक्यावन से स्टार्ट करते हैं। अब फिर आपको टेस्ट करना है कि इक्यावन से लेकर हंड्रेड तक पहुंचने में आप कितना क्वेश्चन को सही कर पाते हैं, ठीक है। चलो जी, I am late sir GK skill test, कोई नहीं, लेट कैसे हो जा रहे हैं आप लोग जी, हाँ टाइम का पता है आप लोग को, तो आज तो कम से कम हर बच्चे को पहले आ जाना चाहिए था। चलो क्वेश्चन इक्यावन पूछ रखा है, आईन अकबरी कितने भागों में विभाजित है? सबको पता है कि आईन अकबरी जो अकबरनामा का भाग है, अकबरनामा जो कि तीन भागों में विभाजित है, इसका तीसरा भाग आईन अकबरी, जिसके पुनः इसको जो है पांच भागों में विभाजित किया गया। ऑप्शन डी पे हम लोग को करेक्ट करना है, ठीक है। आईन अकबरी कितने भागों में? पांच भागों में। आईन अकबरी किसका भाग है? अकबरनामा का। अकबरनामा कितने भागों में? तीन भागों में। अच्छा, आईन अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया? तो चार भागों में। ये सारे चीजें आप लोग को याद रखना है, एग्जाम में जो है यही सब क्वेश्चन जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। कह दिल्ली से दौलताबाद जो है वो किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तन किए थे? डेफिनेटली सभी को पता होगा। क्वेश्चन बावन का आप लोग क्या आंसर करें फटाफट से देखिए तेजी से। चलो जी जल्दी से आप लोग आंसर कीजिए। यहाँ पे दिल्ली से दौलताबाद जो है वो किए थे मोहम्मद बिन तुगलक। ऑप्शन अपना यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट होगा। मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से दौलताबाद जो अपनी राजधानी स्थानांतरित की थी वो कब किया था? ये 1327 को किया था। कब? 1327 को किया था। फिर ये जो राजधानी परिवर्तन करना इसके लिए जो इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा। फिर तेरह सौ जो है उनतीस को जो है दोबारा जो पुनः ये राजधानी को लौटा दिया था, ठीक है। तेरह सौ उनतीस को दोबारा फिर जो है वही दिल्ली लेकर के आ चुका था, ठीक है। तो याद रखेंगे इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को फिलहाल ऑप्शन बी पे टिक मारना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा? किसके अनुरोध पर हुमायूं नामा हुमायूं नामा लिखा? गुलबदन बेगम जो कि हुमायूं की बहन थी और अकबर जो कि हुमायूं का बेटा था। हुमायूं का बेटा अकबर ने गुलबदन बेगम अपने फूफी से कहा कि हुमायूं नामा लिखा जाए, जिसके बारे में हुमायूं के बारे में पूरा जीवनी चर्चा होनी चाहिए, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है ए होगा, गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पर? तो अकबर के आग्रह पर। ऑप्शन यहाँ पे सभी को ए पर टिक करेंगे, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, शानदार, जबरदस्त। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन यहाँ पे 54 देखिए, बादशाह नामा जो है किसने लिखा? देखो जिस तरह बाबर नामा हो गया, अकबर नामा हो गया, हुमायूं नामा हो गया, उसी तरह बादशाह नामा जो कि लिखे हैं अब्दुल हमीद लाहौरी, और ये किस पर लिखे गए? तो ये लिखे गए शाहजहां पर। किस पर? शाहजहां पर, ठीक है। किस पर? शाहजहां पर, याद रखेंगे किस पर? शाहजहां पर लिखे गए बादशाह नामा, ठीक है। और इसके लेखक कौन है? अब्दुल हमीद लाहौरी, जो कि एक इतिहासकार थे, प्रसिद्ध इतिहासकार। ऑप्शन सी जो कि शाहजहां के दरबार में आए हुए थे ये, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, फतेहपुर सिकरी को राजधानी जो कि किसने बनाया था? फतेहपुर सिकरी को राजधानी किसने बनाया था? फटाफट से आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे जल्दी से, जल्दी से, तेजी से। हिमांशु, मिस जासमीन, जल्दी से बताइए, तेजी से। चलो जी, फिरदौस आलिमा, जल्दी से फटाफट से भी आंसर। ऑप्शन यहाँ पे होने वाला है फतेहपुर सिकरी की बात करें तो अकबर हमारा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए पे आप लोग को टिक मारना है। पचपन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए हमारा एब्सोल्युटली बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाली है। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 56, ध्यान से देखिए क्या पूछ रखा है। कह रहा है आप लोग को अकबर ने किस सन में दीन इलाही जो चलाया था, कौन से डेट को दीन इलाही चलाया था? दीन इलाही जो कि अकबर द्वारा बनाया गया एक धर्म था, जो कि अलग अलग धर्मों से अच्छी बातों को लिया और एक नया धर्म का ईजाद किया जिसका नाम था दीन इलाही, ठीक है। और जो लगाया था ये पंद्रह सौ बिरासी को, ऑप्शन डी पे टिक करके, अगर आपको इक्यासी रहे तो इक्यासी मारना है, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल ऑप्शन डी पे आप लोग को करेक्ट करना है, ठीक है। बहुत अच्छा सना सारा, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है हम लोग को, कह रहा है कि अकबर का संरक्षक जो है वो कौन था? अकबर का संरक्षक की बात करें तो सबको पता होगा बैरम खां, जो कि अकबर का संरक्षक ही नहीं बल्कि ये हुमायूं का भी संरक्षक था। अकबर का पिता जो कि हुमायूं थे, इसका भी संरक्षक रहा। बैरम खां की बात करें तो ये सोलह वर्ष की आयु में जो बाबर की सेना में भर्ती हो गया था। बाबर वही जो अकबर का दादा था, उसी की दादा के सेना में सोलह वर्ष की आयु में जो है ये मतलब भर्ती हो गया था और पानीपत के युद्ध में भी जो है शामिल था। और फिर इस प्रकार जो है ये हुमायूं का संरक्षक बनकर रहा। फिर हुमायूं के बाद जो है अकबर का संरक्षक बनकर रहा। ऑप्शन यहाँ पे आप लोग को ए पे टिक करना है, ठीक है, बहुत अच्छा। आगे बढ़े हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हम लोग को, कह रहा है कि भारत में आ, मुगल वंश का जो संस्थापक कौन था। डेफिनेटली काफी इजी क्वेश्चन है, कई बार क्वेश्चन रिपीट हुए, तो आप लोग बता देंगे कि बाबर जो कि मुगल वंश का संस्थापक था। मुगल वंश की स्थापना 1526 को होती, सबको पता है। ये किसके बीच में युद्ध होता है? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच होता है। इब्राहिम लोदी की हार होती है, जिस वजह से मुगल वंश की स्थापना हो पाती है। आगे देखते क्वेश्चन पूछ रखा है, कह रहा है कि भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था। भारत का अंतिम मुगल सम्राट पूछ रखा है, डेफिनेटली बता देंगे अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर, ऑप्शन सी जगह। बहादुर शाह जफर के दो बेटे जो है थे जिसको अंग्रेज ने गोली मारकर हत्या कर दी, इसकी वजह से इसका वंश आगे नहीं बढ़ा। साथ ही साथ एक पोते भी थे, उसको भी गोली मार दिया, खत्म कर दिया, ताकि जो है इसका वंश आगे नहीं बढ़े और यही अंतिम बन के रह जाए। और फिर अठारह सौ सत्तावन को इसको कहाँ भेज दिया था? बर्मा भेज दिया था। कहाँ भेज दिया था? बर्मा। और वहां पे जो है इसको अठारह सौ जो है बासठ में इसकी मृत्यु हो जाती है बहादुर शाह जफर की, इस वजह से ये अंतिम बन के रहता है। इसके बाद कोई भी मुगल वंश नहीं आता है। ऑप्शन अपना यहाँ पे बिल्कुल सभी का सी पे करेक्ट होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर साठ को देखिए, कह रहा है हम लोग को कि अकबर के समकालीन इतिहासकार कौन है। अकबर के समकालीन इतिहासकार पूछ रखा है, फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर साठ का आप लोग क्या आंसर करें। सर अकबर के समकालीन पूछ रखा है, बदायूनी, ऑप्शन बी पे आप लोग को टिक मारना है ना, ऑप्शन बी हमारा एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर होने वाला है। क्वेश्चन यहाँ पे एक दिख रहा है हम लोग को, चौरी चौरा जो है कांड वो किस वर्ष हुआ था। चौरी चौरा कांड पूछ रखा है, सिक्सटी वन, फटाफट से आप लोग आंसर करेंगे सर चौरी चौरा कांड पूछ रखा है, ये तो अपना ऑप्शन डी पे जाएगा उन्नीस सौ बाईस को। उन्नीस सौ बीस को एक महात्मा गांधी द्वारा आंदोलन की जाती है जिसका नाम होता है असहयोग आंदोलन, जिसमें अंग्रेजों को सहायता नहीं करना, अंग्रेजों को सहयोग नहीं करना किसी भी कार्य के लिए, ठीक है। ये दो साल दो वर्ष तक जो है आंदोलन लगभग सफलतापूर्वक चलती रहती है, बट आक्रोश में आके कुछ भारतीय ने जो है चौरा चौरी जगह जाकर के एक पुलिस थाने में आकर के आग लगाता है और जिन पुलिस कर्मी को जिंदा जला देता है। इस तरह यह हत्याकांड होती है पांच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को, जिसकी वजह से असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी को मजबूरी में रोकना पड़ता है, ठीक है। तो याद रखेंगे ये चीजें आप लोग को याद होना चाहिए कि उन्नीस सौ बाईस को चौरा चौरी हत्याकांड हुआ था। ये कहाँ पे है? ये यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है, और इस वजह से जो है असहयोग आंदोलन को रोका गया, ठीक है। फिर हम लोग को शेरे पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो शेरे पंजाब के नाम से आप लोग करेंगे लाला लाजपत राय को, जो शेरे पंजाब के नाम से जानते हैं। ऑप्शन सभी का बी यहाँ पर डेफिनेटली करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। चलिए जी, वेरी गुड, आगे देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, कह रहा है कि आ, साइमन कमीशन जो है भारत कब आया था, बताओ। Simon commission, when did Simon commission come to India? The correct answer is nineteen twenty eight, option B पे आप लोग को टिक मारना हमारा सिक्सटी थ्री का ऑप्शन बी जगह। साइमन कमीशन कब आया था? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस को आया था। सभी का आंसर ऑप्शन बी आना चाहिए।
क्वेश्चन आगे पूछ रखा हम लोग को, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा आंदोलन दांडी से शुरू हुआ था? तो दांडी की बात पूछ रखा है, दांडी से नमक आंदोलन हुआ था, जिसका नाम पड़ा सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसको हम लोग दांडी मार्च के नाम से जानते हैं। ऑप्शन बी होगा। ये कब हुआ था? तो 1930 को जो है ये स्टार्ट हुआ था। कब? 1930 को जो है दांडी मार्च शुरू होता है। ऑप्शन फिलहाल आपको बी पे टिक मारना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, दांडी किस राज्य में स्थित है? वो दांडी की बात पूछ रहे हैं, दांडी ये तो हमारा गुजरात में जाएगा। ऑप्शन अपना डी यहाँ पे बिल्कुल आप लोग का करेक्ट आंसर। दांडी कहाँ पे है? गुजरात में है। चलिए आगे देखते क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम लोग को, कह रहा है कि महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन जो कि कहाँ से शुरू किया था? पहला किसान आंदोलन जो है ये चंपारण से शुरू करते हैं। ऑप्शन आप लोग को डी पे करेक्ट करना है। 1917 को पहला किसान आंदोलन थी महात्मा गांधी की, जो कि चंपारण से थी और बिल्कुल सफलतापूर्वक से जो है ये आंदोलन जो है सफल हो पाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा हम लोग को, कह रहा है कि 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? 1942 में पूछ रहा है कौन सा आंदोलन हुआ था? फटाफट से आप लोग को आंसर करना है सर। 1942 पूछ रहा है, ये तो हमारा हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन। ऑप्शन आप लोग को डी पे टिक करना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, अगला क्वेश्चन थोड़ा तेजी से करता है। क्वेश्चन नंबर 60, रॉलेट एक्ट किस वर्ष पास हुआ था? रॉलेट एक्ट की बात पूछ रखे है, ये 1919 को हुआ था। ऑप्शन सी होगा, जिसको काला कानून के नाम से जानते हैं। डेफिनेटली सभी बच्चों को पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन आगे पूछ रखा है जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जालियांवाला बाग हत्याकांड 1919 को, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हुआ। 1919 को जालियांवाला बाग हत्याकांड होती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग। कह रहा कि बंगाल विभाजन घोषणा किस वर्ष हुई थी? बता दो कि आप लोग बंगाल विभाजन घोषणा, बंगाल विभाजन घोषणा 1905 को होती है। ऑप्शन ए पे करेक्ट करना। 1906 को मुस्लिम की स्थापना होती है और 1911 को बंगाल सॉरी कलकत्ता से जो है दिल्ली भारत की राजधानी स्थानांतरित होती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन आगे क्या पूछ रहे हैं हम लोग को, कह रहा है कि दक्कन दंगा आयोग जो कब गठित हुआ था? दक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ था सबको पता होगा। दक्कन दंगा आयोग 1875 को, ऑप्शन अपना ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाला है। ठीक है, ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल राइट होने वाला है। चलिए 1875 को दक्कन दंगा आयोग होता। दक्कन दंगा क्या था कि एक ऐसा आंदोलन था जिसमें किसानों के साथ जो है एक तरह का ये किया गया था, मतलब क्या कहते हैं, ऋण वगैरह किसानों को दिया गया था और इसकी वजह से किसान जो है ऋण लेते गया और फिर अचानक से किसानों को ऋण वापस मांगने लगा, सूद समेत पूरा पैसा वापस मांगने लगा, किसान के पास पैसा वगैरह कुछ नहीं, गरीब हो गया और बोला कि नहीं दोगे तो तुमको जेल में डाल दिया, तुम्हारा जमीन सारा की खत्म कर दिया गया। इस वजह से एक दंगा हो गया था दक्कन दंगा के नाम से। और फिर जो अठारह सौ उनासी को बोला कि अच्छा ठीक है, तुम लोग को समय दी जा रही है, तुम लोग को जेल वगैरह में नहीं डाला जाएगा, जो उतना हो सके पैसा दो। तो फिर धीरे धीरे जो ये आंदोलन शांत हुआ था, अठारह सौ उनासी में कहा था। कह रहा हम लोग को कि कॉर्नवालिस कोड जो कब बना था? कॉर्नवालिस कोड सबको पता है सत्रह सौ तिरानवे, ऑप्शन अपना बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हुआ, सत्रह सौ तिरानवे को कॉर्नवालिस कोड बना था, है ना। चलिए, और कॉर्नवालिस कोड का संबंध जो अस्थायी बंदोबस्त है, ठीक है, तो ये किसने लागू किया था? कॉर्नवालिस, जो कि एक अंग्रेज व्यक्ति थे। और ये कहाँ लागू हुआ था? ये बंगाल में हुआ था। कहाँ पे? एग्जाम में पूछता है अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू हुआ था? बंगाल में। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन आगे देखिए क्या पूछ रखा है।
दमीन ए कू क्या था? काफी शानदार क्वेश्चन है। दमीन ए कू के बारे में एग्जाम पूछता है। दमीन ए कू जो कि एक भूभाग था, संथाल का जमीन था। संथाल लोग जो अंग्रेज के विरुद्ध जो इसके लिए जो है युद्ध किए, जिसको संथाल विद्रोह के नाम से जानते हैं। ऑप्शन ए जगह संथाल विद्रोह 1855 को हुआ था, सबको पता होगा, 56 तक चली थी ये। और इसके नेता कौन थे? सिद्धू और कन्हू दोनों भाई थे। बाद में संथाल की जो हार हो चुकी थी क्योंकि उसके पास इतनी मजबूत सेना नहीं थी और अंग्रेज के पास आधुनिक हथियार वगैरह था। और फिर दम ये क्या सिद्धू और कन्हू को जो अंग्रेज ने फांसी लगा दिया, ठीक है। कह रहा हम लोग को महलवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था जो है किसके द्वारा लागू किया गया था, बताओ फटाफट से। 74 का आप लोग क्या आंसर करेंगे, जल्दी से फटाफट से सभी का आंसर 74 का। चलो जी 74 का जो आंसर बताना आपको sir William Bentinck, option C पे आप लोग को टिक मारना है ना। देखो इस क्वेश्चन का 74 का आप लोग क्या बता रखा है, 74 का बी होगा क्या? लॉर्ड वेलेस्ली, महलवाड़ी भू राजस्व, महलवाड़ी लॉर्ड वेलेस्ली होगा, विलियम बेंटिक होगा। हम्म लॉर्ड वेलेस्ली या फिर विलियम बेंटिक, महलवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था किसके द्वारा लागू हुआ था? कंफ्यूज लग रहा है मुझे। चलो इस क्वेश्चन का आंसर जो है बी पे आप लोग टिक मारेंगे एंड uh, फिर जो है कमेंट बॉक्स में इसका जो है क्लियर कट हो जाएगा। कह रहा हम लोग को संथाल विद्रोह कब हुआ था? संथाल विद्रोह पता है सभी को। अच्छा किसने इसके नेता पूछ रखा है, ये तो हुआ था अठारह सौ पचपन छप्पन। ऑप्शन अपना ए जगह सिद्धू और करुण, ठीक है। 75 का ऑप्शन ए पे आप लोग को करेक्ट करना है, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे क्वेश्चन पूछ रहे हम लोग को। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि फ्रांसिस बुकानन कौन था? फ्रांसिस बुकानन डिफरेंस को पता होगा, ये एक सर्वेक्षक था, है ना। ऑप्शन डी आप लोग करेक्ट करेंगे। 76 का ऑप्शन डी पे हमारा राइट आंसर जाने वाला है, बिल्कुल आप लोग का आंसर सही आ रहा है। आगे देखते क्वेश्चन पूछ रहे हम लोग को, ईस्ट इंडिया कंपनी काफी बार एग्जाम में रिपीट हुए क्वेश्चन है। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 1600 ईस्वी की होती है। ऑप्शन अपना ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होने वाली है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे का क्वेश्चन क्या पूछ रहे, क्या कह रहा है कि लक्ष्मीबाई के गोद लिए पुत्र का नाम क्या था? लक्ष्मीबाई के गोद लिए पुत्र का नाम पूछ रखा, बताओ। 78 का क्या आंसर करेंगे फटाफट से देखिए। 78 का अपना आंसर होना वाला दामोदर राव, ऑप्शन सी पे आप लोग को टिक करना है। 78 का ऑप्शन सी जितने बच्चे बता रखे हैं, बहुत ही शानदार, लाजवाब, वेरी गुड। आगे बढ़े हम लोग, क्वेश्चन आगे पूछ रहे हम लोग को, कह रहा है कि जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व जो है किसने किया था? देखो जगदीशपुर की बात पूछ रही है, सबको पता होगा जगदीशपुर से अपना वीर कुंवर सिंह थे, ऑप्शन बी, जो कि पूरे बिहार का नेतृत्व किया था। और पटना के बारे में पूछे तो पटना से आपको पीर अली मारना है, पटना से पीर अली और जगदीशपुर पूछे तो वीर कुंवर सिंह। चलिए आगे देखते क्वेश्चन पूछ रहे हम लोग, अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो अठारह सत्तावन के जो विद्रोह हुआ था उस टाइम पे इंग्लैंड का प्रधानमंत्री पूछे आपको तो पामस्टन, ऑप्शन सी पे टिक करना है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, ध्यान से देखेंगे, ठीक है। चलो यहाँ तक अब तक हम लोग क्वेश्चन 80 तक कंप्लीट कर चुके हैं और हमारा जो है 20 क्वेश्चन है, पूरे ईमानदारी से पूरे सभी बच्चे को रहना है और पूरे जो है 20 क्वेश्चन करना है। और इसी 20 में और ये जीरो लगा करके आप लोग जो 200 लाइक अभी के अभी हो जाना चाहिए, ठीक है। सभी बच्चे ईमानदारी के साथ 200 लाइक को पूरा करेंगे और ये 20 क्वेश्चन को हम लोग पूरा करेंगे। ये दो टारगेट आपके सामने है, पूरा ईमानदारी के साथ आप लोग को पूरा करना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन 81 ध्यान से देखिए। कह रहा है हम लोग को महलवाड़ी स्वामी का जो है, महलवाड़ी सॉरी महलवाड़ी बोल रहा हूं मैं, महावीर स्वामी है। चलो महावीर स्वामी का जन्म जो है कब हुआ था? सबको पता होगा कि महावीर स्वामी का जन्म जो है 540 ईस्वी को, सॉरी ईसा पूर्व, ऑप्शन यहाँ पे ए बिल्कुल क्या हुआ 540 बीसी को जो महावीर स्वामी का जन्म होते हैं, ठीक है। याद रखेंगे कहाँ पे होते हैं तो कुंडल ग्राम, ऑप्शन अपना जगह। इसके बचपन का नाम जो था वर्धमान था, क्या नाम था? वर्धमान। याद रखेंगे एग्जाम में पूछता है महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन पूछ रखा है, दिगंबर एवं श्वेतंबर किस धर्म से संबंध है? दिगंबर और श्वेतंबर ये दो धर्म, दो दो अनुयायी हैं, ये अनुयायी है जैन धर्म के। अपना आंसर ऑप्शन सी पे जाएगा, श्वेतंबर जो कि सफेद वस्त्र पहनते हैं, दिगंबर जो कि बिना वस्त्र के रहते हैं ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन सी होगा। आप लोगों को टारगेट पता है ना, 200 लाइक पूरा करना है, ये टारगेट आप लोग का है। देखते हैं आप लोग आज टारगेट को पूरा करते कि नहीं करते हैं। देखते हैं आप लोग को टारगेट दिया गया ट्वेंटी क्वेश्चन खत्म होने से पहले 200 लाइक हो जाना चाहिए। सांची मध्य प्रदेश के किस जिले में, बताओ 83 का अपन लोग क्या आंसर करेंगे। सांची के बारे में पूछ, पूछ रखा है सर, सांची ये तो हमारा राइट हो जाएगा, ऑप्शन अपना बी पे करेक्ट करना आप लोग को ना, ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल राइट होने वाला है। आगे देखते क्वेश्चन पूछ रखा हम लोग को, प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत जो कि किस शासक ने किया था? प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत जो किया था वो किया था आपका अशोक ने, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। सभी को पता होगा अशोक का राजरोहण दो सौ उनसत्तर बीसी और कलिंग का युद्ध दो सौ इकसठ बीसी, दोनों डेट काफी इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। कह कि अकबरनामा किसकी कृति है? अकबरनामा पता सभी को, अकबरनामा जिसके लेखक अबुल फजल है तो उसी की ना कृति होगा, ये हो जाएगा हमारा अबुल फजल, ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अकबरनामा के लेखक कौन है? अबुल फजल। अकबरनामा कितने भागों में? तो याद रखेंगे तीन भागों में। एग्जाम में आता है कि अकबरनामा कितने भागों में विभाजित किया गया था, तो तीन भागों में। इसके तीसरे भाग इसका नाम है आईने अकबरी, और आईने अकबरी जो है पांच भागों में विभाजित है। कितने भागों में? पांच भागों में, याद रखेंगे कितने भागों में? पांच भागों में। और आईने अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया? तो चार भागों में। ये सारे क्वेश्चन बार बार इसलिए मैं रिपीट कर रहा हूं कि हर हाल में यही सारे क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे तो आप लोग को हर बार जो है रिवीजन करते चलना है। शेरशाह ने चौसा का युद्ध में किसे पराजित किया था? शेरशाह जो कि पंद्रह सौ उनचालीस और चालीस को जो है युद्ध किया था हुमायूं के बीच में, तो ये जो हराया था मतलब किसको हराया था? ये हुमायूं को हराया था। ऑप्शन बी पे आप लोग को करेक्ट करना है, ठीक है। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा। और फिर इसके बाद से जो है दोबारा जो है मुगल वंश की लगभग आया नहीं, लगभग पंद्रह साल के बाद जो है शेरशाह का राज चला, उसके बाद मुगल वंश आया दोबारा, फिर जो है पानीपत का युद्ध लड़ा पंद्रह सौ छब्बीस को, ठीक है।
1526 को पानीपत का दोबारा, सॉरी 1556 को पानीपत का दोबारा युद्ध हुआ और फिर जिसकी वजह से दोबारा जो मुगल वंश की स्थापना होती है। कह रहा हम लोग को जीतल जो है किस धातु का होता था, जीतल के बारे में पूछ रखा है। 87 में क्वेश्चन देखिए, फटाफट से आप लोग आंसर कीजिए। जीतल के बारे में पूछ रखा है, जल्दी से 87 का आप लोग क्या आंसर करेंगे। सर जीतल ये तो हमारा हो जाएगा ता, तांबा का ना, ऑप्शन सी होने वाला है। जीतल किस धातु का, तांबा का। 87 का अपना आंसर ऑप्शन सभी का सी आना चाहिए, ठीक है। काफी बच्चे बी बता रखे हैं, चलो जी बी नहीं होगा जी, ऑप्शन सी मानना आप लोग को, है ना। चलो जी बिल्कुल, well done Himanshu, miss Jasmine, Bablu, editor, M S official, MD Tanzil, Vivek, चलिए संजय, जूही, आलमा, बिल्कुल आप लोगों का आंसर जो है करेक्ट लगभग आया हुआ है। कह हम लोग को जहांगीर का शासनकाल पूछ रखा है। देखो जहांगीर जो है मुगल वंश का कौन सा शासक था, ये सबसे पहला था आपका बाबर, उसके बाद आया था हुमायूं, हुमायूं के बाद आया था अकबर, अकबर के बाद आया था जहांगीर, है ना। तो जहांगीर जो था ये इसका शासन था सोलह सौ सत्ताईस से, सॉरी सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस। ऑप्शन अपना ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट करना है। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन का आप लोगों का आंसर ऑप्शन ए पे टिक होना चाहिए, ठीक है। बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। चलो लगभग बच्चे ऑप्शन बता रहे लेकिन कुछ बच्चे बी बता रखे हैं, अरे बी नहीं होगा जी, मतलब आप लोग जो है देखा देखिए अंधाधुन कुछ ही मार देते हैं। जैसे मैंने बी पे टिक करने जा रहा था, सब सोचेगा यार बी पे पहले हम अपने से मार रहा हूँ बी बी, तो इसलिए मतलब जैसे बी की तरफ इशारा गया सब बी देना शुरू कर दिया। यही आप लोग का होता है, यानी अपने से आप लोग का पूरा रीजन है ही नहीं, अपने ईमानदारी के साथ आप लोग को पता है ही नहीं, मतलब खाली देखते हैं इशारा किधर मिलना चाहिए। मैं देख रहा हूँ जब भी कोई भी कुछ क्वेश्चन गलत भी बता देता है ना, आंसर में कुछ मिस्टेक भी आता है ना, तो वही क्वेश्चन जैसे मैं कर रहा हूँ वह सब जो है अंधाधुन वही टिक मारना शुरू करते हैं। जैसे अकबर के काल में भूमि को कितने भागों में बांटा गया था, अगर मैं बोल दूं कि दस भागों में, तो सब कोई ऑप्शन डी देना शुरू कर देंगे। बताओ कितने भागों में शुरू किया था, देखता हूँ कितने बच्चे ऑप्शन डी बता रखे हैं। चलो जी, अकबर के काल में भूमि को जो है वो चार भागों में विभाजित किया गया था, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होने वाला है। बताया आप लोग को ना, अकबर के काल में भूमि को चार भागों में, इसका वर्णन किसमें मिलता है, तो आईन अकबरी में। आईन अकबरी में भूमि को चार भागों में अलग अलग प्रकार के, जिसमें खेती होती थी, जिसमें साल के एक बार खेती होती थी, जिसमें जो है तीन साल के लिए परती छोड़ जाता है, इस तरह अलग अलग कैटेगरी भूमि थे। तो लगभग टोटल भूमि को जो है चार भागों में बांटा गया, जिसमें वर्ष में जो है किसी भूमि में तीन बार खेती, तो किसी में एक बार, तो किसी में दो बार, किसी में तीन साल तक एक बार भी नहीं। तो इस तरह टाइप की जो खेती थी, खेती होती थी, ठीक है। तो चार भागों में जो भूमि को बांटा गया था, ध्यान देंगे, ठीक है। क्या आप लोगों ने सब डी बता रखा था ना? चलो जी, क्वेश्चन 90 देखो, नवरत्न किसके दरबार में थे? नवरत्न की बात पूछ रहे हैं सर, नौ रत्न है। तो नवरत्न की बात करें तो यहाँ फिलहाल मुगल वंश की बात है, तो मुगल वंश में अकबर हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट होने वाला है। नवरत्न जो है अकबर के दरबार में थे। उसी प्रकार अगर गुप्त वंश में जाए तो एक और शासक थे गुप्त वंश में, कौन से वो शासक आप लोग को बताना है, गुप्त वंश के कौन से शासक थे जिसके दरबार में नवरत्न हुआ करते थे। देखते हैं आप लोग की तैयारी कितनी हो पाई है, क्योंकि अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन है तो अकबर मार दिया अकबर है। इसी प्रकार और एक शासक थे जिसके शासन में जो है मतलब जिसके टाइम जिसके जो है नौ रत्न हुआ करते थे। बताओ कौन से वो शासक थे गुप्त वंश का? मैंने आपको इशारा भी दे दिया, देखो अशोक मार रहा आए नहीं, ये देखो आपको पता भी है अशोक गुप्त वंश के थे, यही तो आप लोग करोगे जी। जब मैंने इशारा आपको दे दिया गुप्त वंश का तो फिर अशोक तो आएगा ना, अशोक तो मौर्य वंश का शासक था। कई बार एग्जाम में आया हुआ है कि अशोक किस वंश का था, मौर्य वंश का, बता बता के बता बता के मेरा दिमाग पागल हो जाएगा, लेकिन अभी गुप्त वंश में पूछ रहा हूँ तो आप कोई बता रहे हैं अशोक। चलो जी, हाँ लगभग तो अभी तो कोई बच्चा का आंसर नहीं आया। सर आप कहाँ से बोल रहे हैं? छोटू मैं पूछ रहा हूँ, क्या ये बता रहे हैं कहाँ से हैं? हम्म ठीक है, स्किल टैक्स बिल्कुल करेक्ट, आलेमा बिल्कुल। लगता है कि कुछ बच्चे दे दिया होगा उसका देख देख के आप सब कोई मार रहा है, छाप रहा है, पहले से तो मिल नहीं रहा था, आप सब कोई छाप रहा है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, जिसको चंद्रगुप्त द्वितीय कहते हैं, गुप्त वंश का शासक था ये, ठीक है, गुप्त वंश का शासक था चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, काफी महान सम्राट की दर्जा इसको दी गई है गुप्त वंश में, ठीक है। और क्या कहते हैं कि इसी का जो है दरबार में नौ रत्न हुआ करते, कितने? नौ रत्न। उसी प्रकार अकबर के दरबार में नौ रत्न होते। तो ये दोनों चीज आप लोग को याद रखना है। अगर गुप्त वंश में पूछे तो चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, और यहाँ पूछ रखा है मुगल वंश में तो अकबर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन आगे पूछ रखा है निम्नलिखित में कौन जो है हड़प्पा सभ्यता का जो कि नगर नहीं है। देखो हड़प्पा सभ्यता कौन सा नगर नहीं होगा, तो सबको पता होगा कि मोहनजोदड़ो बिल्कुल है, कालीबंगान जो कि राजस्थान में बिल्कुल है, मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में है, लोथल जो कि गुजरात में है, है विजयनगर साम्राज्य इसकी तो स्थापना 1336 को हुई थी। ये तो हड़प्पा कोई नामो निशान नहीं, हड़प्पा सभ्यता काल जो 2600 से एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग 1920 की बात है, ये ईसा पूर्व की बात है, ये तो 1336 ईस्वी की बात है, ये तो इससे लेना है नहीं। ऑप्शन हमारा डी जगह यही जो है हड़प्पा सभ्यता कोई नगर नहीं है। आगे बढ़े हम लोग, आगे देखते क्वेश्चन क्या पूछ रखा हम लोग को। क्वेश्चन करा हम लोग को विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना जो है कब की थी। काफी शानदार क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। विलियम जोन्स ने 1784 को, कब? 1784 को विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। 92 का अपन लोग का आंसर ऑप्शन ए पे करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन ए एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना विलियम जोन्स ने कब किया था? 1784। कहाँ पे ये? तो ये कलकत्ता में है। और इसमें जो है अलग अलग विद्वान जो है किताब वगैरह लिखते थे, रिसर्च करते थे, अलग अलग विद्वान जो है यहाँ पे आए हुए थे और अलग अलग चीजों के बारे में खोज हो रहा था, ठीक है। एशियाई सोसाइटी की ऐसी संस्था थी, ठीक है, इसमें हर तरह के फील्ड में के बारे में जानकारी मिलती थी, चाहे विज्ञान हो, प्रौद्योगिकी हो, मैथ हो, अलग अलग पुस्तक हो, हर एक चीज की जो है चीजें एक तरह का समझ सकते हैं कि ऑल इन वन, जिस तरह हम लोग कोर्स है। दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है किस वर्ष की थी? दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज, आंसर जगह 1921, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, ऑप्शन जगह। उसी तरह एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था मोहनजोदड़ो के बारे में, तो मोहनजोदड़ो खोज 1922 को किसने किया था? आर डी बनर्जी ने, ठीक है। चलो तो हम लोगों ने लगभग क्वेश्चन किया है और हम लोग के पास आठ क्वेश्चन नहीं, आठ नहीं और छह क्वेश्चन है, ये तो हो गया तिरानवे हो गया ना, सात क्वेश्चन और, और कितने क्वेश्चन हम लोग के पास? सात क्वेश्चन है। जल्दी से आप लोग लाइक करो क्योंकि 200 लाइक एम दिया होगा आप लोग का टारगेट।
पूरा क्वेश्चन खत्म होते होते हो जाना चाहिए। सबको लाइक करो जल्दी से। धौलावीरा किस राज्य में है बताओ फटाफट से। धौलावीरा पूछ रखा है 94 का, क्या आंसर करोगे जल्दी से? 94 का बिल्कुल सर गुजरात में जाएगा, ऑप्शन हमारा सी जगह। धौलावीरा कहाँ पे है? गुजरात में। 94 का सही बच्चा ऑप्शन सी बता रखे ना, बहुत अच्छा, वेरी गुड। क्या आप लोगों से वो टारगेट पूरा हो जाएगा ना? बताओ एक बार एकदम जोर से, पूरा लाइक का बटन एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि हो जाएगा ना टारगेट जो आपको दिया हूँ, बहुत ही छोटा टारगेट है जी। क्वेश्चन 95 कह रहा है मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है बताओ। 95 का आप लोग क्या बताओगे? मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? सबको पता है सर मोहनजोदड़ो ये तो सिंधी भाषा का शब्द है, बिल्कुल ऑप्शन डी जगह, जिसका अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला होता है, सबको पता है, बिल्कुल पता होना चाहिए, कई बार एग्जाम में पूछा है कि मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला होता है। अच्छा ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे जो कंकाल तंत्र मिले हैं, ऐसा माना गया था कि यहाँ पे जो जितना भी जो कब्रिस्तान था, मतलब पूरा जो है जितना भी सैनिक था ना सारा जो है मोहनजोदड़ो मारा गया। तो ये खोज के बाद पता चलता है, अलग अलग विज्ञान का अलग अलग कहना है, फिलहाल जो हम लोग तो कह नहीं सकते, पूरा एक सटीक प्रमाण नहीं मिल पाया। हड़प्पा सभ्यता के विशाल स्नानागार जो है किस नगर से पाया गया है? तो विशाल स्नानागार ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। ऑप्शन अपना ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होने वाला है, 96 का ऑप्शन ए। चलो जी वाह क्या बात है, शानदार, आप लोगों ने तो बहुत ही जल्दी टारगेट पूरा करा है। लग तो रहा है कि क्वेश्चन होने से पहले आप लोग का लाइक टारगेट जो है पूरा हो जाने वाला है। चलो जी देखता हूँ और तीन क्वेश्चन है, देखता हूँ कि हो पाता है कि नहीं हो पाता, देखना है। पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नहीं आता है? देखो पुरातत्व के अंतर्गत कौन नहीं आता है, सबको पता है कि पुरातत्व जो जमीन के पृथ्वी के अंदर से निकालते हैं और निकाल के हमको किसी चीज की इतिहास की जानकारी, कोई भी फील्ड की जानकारी मिलती है या फिर कुछ भी मिलती है ना, तो उसे हम लोग पुरातत्व कहते हैं। देखो अभिलेख हम जमीन के अंदर से निकालते हैं, इससे भी हमको जानकारी मिलती है, सिक्का भी मिलते हैं, पता चलता है अच्छा पहले के जमाने में इस तरह का सिक्का चला होता था। चलो भागनावती मिलते हैं, बट साहित्य जिसको हम ग्रंथ कहते हैं, पुस्तक, ये तो कोई जमीन के अंदर से हम लोग नहीं निकालते हैं ना, तो ये पुरातत्व के अंतर्गत नहीं आएगा। ऑप्शन अपना ए बिल्कुल करेक्ट होने वाला है 97 का ना, 97 का ऑप्शन ए बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर होने वाला है। चलिए 98 और लास्ट सेकेंड टू क्वेश्चन देखते हैं आप लोग क्या कर पा रहे हो। लोथल किस नदी के नाम से? लोथल पूछ रखा है, लोथल जिसको बंदर का शहर भी कहते हैं, क्या कहते हैं? बंदर का शहर भी कहते हैं। लोथल हमारा जो है कि भोगवा नदी के नाम से, कौन सी नदी? भोगवा नदी। ऑप्शन अपना सी बिल्कुल करेक्ट होने वाली है। लोथल से हमको युगल सावधान, युगल सावधान मतलब पति मर जाए उसके साथ पत्नी को भी जिंदा जलाकर उसी में दफना दो, ठीक है, उसी को कहते हैं युगल सावधान। इसके भी अवशेष मिले हैं लोथल से, है ना। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन पूछ रखा है त्रिपिटक किस धर्म का साहित्य ग्रंथ? सबको पता है, मैंने पीटक के बारे में बताया, जब भी पीटक का जिक्र है ना पीठ वाला, तो पीटक आती ही आपको बौद्ध धर्म में टिक मारना, चाहे वो त्रिपिटक पूछे, अभिधम्म पिटक पूछे, विनय पिटक पूछे, सुत्त पिटक पूछे, ये तीनों जो पीटक है वो त्रिपिटक का अंग है। तो त्रिपिटक किससे हो जाएगा? तो ये बौद्ध धर्म से, ऑप्शन अपना बी हो जाएगा। इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, आपको एग्जाम में ये भी आता है अंगुत्तर निकाय, हीनयान, स्तूप, ठीक है, ये सारे का संबंध किससे? बौद्ध धर्म से, याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
क्वेश्चन करा हम लोग को, राज तरंगिनी जो है किसने लिखा, बताओ राज तरंगिनी जो है वो किसने लिखा था। 100 नंबर क्वेश्चन फटाफट से आप लोग देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या करते हैं। क्या बात है, हम लोग लगभग 100 पे पहुंच चुके हैं और आप लोग का अभी तक लाइक नहीं हुआ है 200, क्या ये टारगेट पूरा नहीं हो पाएगा आपसे? हम्म, और मात्र 4 लाइक है जी, 4 लाइक है। क्वेश्चन खत्म होने से पहले, मुझे आंसर बताने से पहले 4 लाइक हो जाना चाहिए। राज तरंगिनी किसने लिखा था, जल्दी बताओ 100 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा। चलो जी नहीं होने वाला है। चलो जी लगता है कि आप लोग टारगेट में फेल हो गए। फिलहाल ऑप्शन यहाँ पे जाएगा कलहन, ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल करेक्ट होने वाला है 100 नंबर क्वेश्चन का। जितने बच्चे भी बता रखे हैं बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। और जो आप लोग को मैंने टारगेट दिया था वो टारगेट आप लोग फेल कर दे रहे हो, अभी आप लोग पूरा कर रहे हैं, तो मतलब पूरा तो हो गया बट आप लोग टाइम के अनुसार नहीं कर पाए, है ना। चलो जी, तो हम लोग जो आज इस क्लास में जो ना हम लोग 100 ऐसे क्वेश्चन किए हैं जो कि 100% ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की संभावना है, इसलिए गलती से भी इस क्लास को आप लोग को मिस नहीं करना है। अगर जो बच्चे पीछे जुड़े हैं मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार फिर से इस सेशन को आप लोग देख लीजिएगा। और जो हम लोग 500 क्वेश्चन वाला रिवीजन लाइक लेके, लेके आए थे उसमें से 2-4 क्वेश्चन जो कुछ मिस अपडेट हो गया, तो मतलब मिस हो गया था, जिसकी वजह से मैं अपडेट कर दिया, कर दे रहा हूं, ठीक है। 500 क्वेश्चन का लगभग पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और ज्योग्राफी तीनों का बन चुका है, तीनों जो वीडियो अपडेट हो जाएगा। कल जो आप लोग एक बार फिर से उस क्वेश्चन को आप लोग रिवीजन कर लेना, जितने बच्चे आप लोग नहीं देखे हैं पॉलिटिकल साइंस और चैनल में जाइएगा, सारे का जो 500 500 क्वेश्चन सीरीज कर दिया हूँ पूरा रिवीजन वाला, उसमें 2-4 क्वेश्चन जो मतलब कुछ गलती हो गया था उसको एडिट कर रहा हूँ, एडिट करके अपडेट हो जाएगा, फ्रेश हो जाएगा, तो आप लोग को पूरी तरह से एक बार फिर से रिविजन कर लेना है। इस 100 में आपका क्या स्कोर रहा फटाफट से आप लोग बताइएगा। और डेली यहाँ पे आपके आपसे जो क्लास वही टाइम पे होने वाली है, एक 5 बजे, एक शाम के 6 बजे और सुबह के 6:30 बजे एंड सुबह के 11 बजे, ठीक है। ये 2 टाइम सुबह और ये 2 टाइम शाम, ठीक है। चलो ये पता है आप लोग को, बिल्कुल पता होना चाहिए। 5 बजे, 6 बजे, सुबह के 6:30 बजे और सुबह के 11 बजे, ये 4 टाइम पे क्लास होती है। हर हाल में सही बच्चों को जुड़ना है क्लास में। क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा। इस वीडियो को आप लोग लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। काफी मेहनत से आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ। आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग हर एक बच्चे को जुड़ेगा, आपकी जो भी क्लास फ्रेंड हो, कहीं भी ऑनलाइन पढ़ते हो, हर एक बच्चों को इस चैनल के बारे में बताइए और ला करके आप लोग जुड़िए। आप लोग से उम्मीद है आप लोग मेरा उम्मीद को नहीं तोड़ेंगे, मुझे ये भी उम्मीद है, ठीक है। तो फटाफट से सबको लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और डेली रेगुलर आप लोग क्लास करना, प्रैक्टिस करते रहना, रिवीजन करते रहना, सारे क्वेश्चन आप लोग क्लियर हो जाएगा। काफी बच्चे जो बोल रहे हैं सर सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं लेके आते, सब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आऊंगा, आप लोग का डिमांड इतना मिलता नहीं है, सब्जेक्ट लेके आता हूँ उसको शेयर नहीं करते, उसमें इतना जो है लोगों का रिस्पॉन्स नहीं रहता। और जैसे ऑब्जेक्ट लेके आता हूँ हर एक बच्चे देखना चाहते हैं, तो इस वजह से सब्जेक्टिव वगैरह नहीं होता, क्योंकि मैं यहाँ पे आपके डिमांड का सारे क्लास दूँ। आप लोग का डिमांड आता, आप लोग का व्यूअरशिप अच्छा रहता जिस चीज में, तो सोचता हूँ कि चलो इस बच्चे ये चीज जो है ज्यादा बच्चों को हेल्प मिल रही है, चलो इसी चीज को कवर कराया जाए, है ना। तो आप लोग चाहते हैं तो सब्जेक्ट क्वेश्चन लेकर के आ सकता हूं अगर आप लोग का डिमांड रहा तो, है ना। क्लास ओवर हो गई, बिल्कुल जी ओवर हो गई आलमा। चलो जी रिंतु, नासिरा, निशा, रोक, रुखशना, चलो काजल, सलमान।